Salman Khan Katrina Kaif की साल 2023 की मोस्ट अवेटेड फिल्म tiger 3 की Advance Booking कल से शुरू हो चुकी है और sharukh khan की पठान और जवान के बाद अब बॉक्स ऑफिस पर Salman Khan की सुनामी आने का समय आ गया है। और यह फिल्म टाइगर फ्रेंचाइजी की तीसरी इंस्टॉलमेंट है और tiger 3 का ट्रेलर 16 अक्टूबर को रिलीज कर दिया गया था। tiger 3 का दमदार ट्रेलर देखकर फैंस काफ़ी एक्साइटेड है, फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। इसकी Advance Booking खुलते ही लोगों ने धड़ाधड़ टिकट बुक कर ली है और Salman Khan के फैन तो tiger 3 का ट्रेलर देख के ही बोल चुके हैं कि ये फिल्म ब्लॉकबस्टर है। और आप लोगों को बता दूं कि tiger 3 में ऋतिक रोशन और sharukh khan का भी कैमियो है और tiger 3 मूवी yrf Universe का हिस्सा है। और अब हम बात कर लेते हैं इसके स्टार कास्ट के बारे में। इसमें सुपरस्टार Salman Khan, Katrina कैफ और विलन के रोल में है इमरान हाशमी और इसे डायरेक्ट किया मनीष शर्मा ने। और आप लोगों को बता दूं कि इस मूवी का बजट है 300 करोड़ रुपए। लोग कब से Salman Khan की tiger 3 का वेट कर रहे थे। अब Salman Khan भी 1000 करोड़ के क्लब में शामिल होने वाले, क्योंकि इनकी ये मूवी 1000 करोड़ तो आराम से कमा लेगी। लोगों ने तो ये भी कह दिया कि पठान और जवान से बड़ी मूवी बनने वाली है tiger 3। और बहुत से लोग तो Salman Khan से नाराज़ थे क्योंकि उनकी जो मूवी पहले रिलीज़ हुई थी वो कुछ खास नहीं चली थी, जिसमें है दबंग 3, वांटेड 2 और किसी का भाई किसी की जान बहुत ही बड़ी फ्लॉप मूवी निकली थी। Salman Khan के फैंस Salman Khan से नाराज़ हो गए, लेकिन Salman Khan ने अपने फैंस को नाराज़ नहीं करते हुए tiger 3 का ट्रेलर रिलीज किया और लोग Salman Khan के दीवाने हो गए। बस इंतजार कर रहे थे 12 नवंबर का, कब 12 नवंबर आए, कब लोग इस मूवी को देखने जाए सिनेमाघरों में। और अब फटाफट बात कर लेते हैं इसकी Advance Booking के बारे में। इस मूवी को आज Advance Booking खुले हुए 2 दिन हो चुके हैं क्योंकि 5 नवंबर से इसकी Advance Booking शुरू हो चुकी थी। तो बात कर लेते हैं इसके 2 दिनों की Advance Booking के बारे में। तो बात कर लेते हैं tiger 3 मूवी ने अपने पहले दिन कितनी टिकट सोल्ड की। tiger 3 ने अपने पहले दिन टिकट सोल्ड की है 1,42,130 टिकटें और अपने पहले दिन Advance Booking से इस मूवी ने कमाए थे 4 करोड़ 20 लाख रुपए। और बात करें इसके दूसरे दिन की Advance Booking Collection के बारे में, तो आज अपने दूसरे दिन टिकट सोल्ड करने वाले 3,21,000 और इसी के साथ tiger 3 का 2 दिनों का Advance Booking Collection होता है 8 करोड़ 25 लाख रुपए। और इस मूवी ने सिर्फ अपने Advance Booking से ही 8 करोड़ रुपए कमा लिए। और अभी भी इस मूवी को रिलीज़ होते हुए 5 दिन और बाकी है, अभी भी ये मूवी और भी कमाई करेगी Advance Booking से। तो दोस्तों आप लोग बताओ कि ये मूवी अपने Advance Booking से कितने का कलेक्शन करेगी और अपने पहले दिन कितने का Box Office Collection करेगी। क्या tiger 3 मूवी जवान और पठान मूवी का अपने पहले दिन का रिकॉर्ड तोड़ पाएगी कमाई के मामले में? कमेंट में जरूर बताना। अगर आप लोगों को हमारी वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना।